नमस्कार, Tibettv के हिंदी प्रसारण में स्वागत है। Tibettv के हिंदी समाचार में हम दर्शकों को परम पावन Dalai Lama, वर्तमान तिब्बत की परिस्थिति, निर्वासन में तिब्बत तथा तिब्बत मुक्ति साधना के संदर्भ में वैश्विक कार्यक्रमों की जानकारी उपलब्ध कराते हैं। आपके साथ मैं हूं तेंजिन पलजोर। देखिए इस सप्ताह की प्रमुख खबर। परम पावन Dalai Lama और आर्क बिशप डेस्मंड टूटू ने ऑनलाइन के माध्यम से संकट के समय में खुशी और आनंद की खोज नामक फिल्म रिलीज किया। तिब्बतियों को परम पावन Dalai Lama जी के छियासीवें जन्म दिवस पर अवलोकितेश्वर मंत्र प्रार्थना करने की आग्रह। Sikyong पेम्पा त्सेरिंग द्वारा केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के आधिकारिक प्रवक्ता की घोषणा। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के शताब्दी वर्ष पर तिब्बत की राजधानी ल्हासा में तिब्बतियों पर अत्याचार जारी। चीनी अधिकारियों ने तिब्बती युवा ग्याजिन को निर्वासन में तिब्बतियों के साथ बात करने के लिए गिरफ्तार किया। Dharamsala स्थित तिब्बत नीति संस्थान द्वारा तृतीय पर्यावरण सम्मेलन का ऑनलाइन बैठक आयोजन। फ्रेंच के संसदीय तिब्बत समर्थक समूह ने नए सदस्यों की परिचय बैठक का आयोजित किया गया था। स्विट्जरलैंड और लिechtenstein के तिब्बतियों ने संयुक्त राष्ट्र से चीन द्वारा तिब्बत में नरसंहार के लिए जिम्मेदारी ठहराने की आह्वान किया। अब सुनिए समाचार विस्तार से। इसी 1 July 2021 को नोबेल शांति विजेता परम पावन Dalai Lama जी और आर्क बिशप डेस्मंड टूटू ने ऑनलाइन मुलाकात कर mission joy finding happiness in troubled times नामक शॉर्ट फिल्म रिलीज किया था। परम पावन Dalai Lama जी ने कहा कि मैं अपने पुराने मित्र आर्क बिशप डेस्मंड टूटू के साथ ऑनलाइन बात करने के लिए खुशी और सम्मानित महसूस करता हूं। उन्होंने कहा कि मैं आर्क बिशप टूटू को मेरे बड़े आध्यात्मिक भाई मानता हूं। हम शारीरिक रूप से दूर होंगे, परंतु मानसिक रूप से हम एक साथ हैं।
So I really happy having this opportunity, although physically it's a distance, but mentally we Together. I always consider you as an elder spiritual brother. So naturally, now getting older, older, but your spirit remain uh, generation to generation. I myself, you see, till my death, I carry your spirit.
Corona महामारी के चलते भारत सहित पूरे विश्व के सरकारें इस महामारी को फैलने से रोकने तथा इससे बचाव हेतु हर प्रकार की प्रयास कर रहा है। इसके तहत केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के सोलहवें कशाक ने परम पावन Dalai Lama जी के छियासीवें जन्मदिन मनाने के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना जारी किया था। इसमें केंद्रीय तिब्बती प्रशासन ने सभी तिब्बती मठों और तिब्बती कल्याण अधिकारियों को एक दिशा निर्देश जारी करते हुए कहा है कि तिब्बतियों को परम पावन Dalai Lama जी के जन्म दिवस को तिब्बती परंपरा अनुसार उनकी दीर्घ आयु के लिए प्रार्थना व पूजा करने की सलाह दिया है। विशेष रूप से करुणा के बुद्ध अवलोकितेश्वर मंत्र ओम मानी पद्मे हूँ जाप करने की आग्रह किया है। इसी गुरुवार को केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong पेम्पा छिरिंग ने Dharamsala स्थित पत्रकारों के साथ अपने पहली बैठक का आयोजन किया था। पत्रकारों द्वारा चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के शताब्दी वर्षगांठ के सवालों पर उन्होंने कहा कि चीनी शासन ने तिब्बती पहचान को मिटाने के लिए तिब्बतियों पर दमनकारी नीति लागू करना अब भी जारी है। इसका स्पष्ट उदाहरण यह है कि तिब्बती लोग चीनी शासन से नाखुश है। इस वर्षगांठ को जश्न मनाने के लिए कुछ भी नहीं रहा है। एक जुलाई को चीन ने अपनी पार्टी के शताब्दी वर्षगांठ मनाया था, परंतु तिब्बत में तिब्बतियों तथा मूल चीनी लोग सरकार से असंतुष्ट है। इसी प्रकार इस अवसर पर Sikyong पेम्पा छिरिंग ने केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के नए आधिकारिक प्रवक्ता श्री तेंजिन लेक्शे की नियुक्ति का ऐलान किया। गत 1 जुलाई 2021 को चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के स्थापना की सौवीं वर्ष पर तिब्बत के राजधानी ल्हासा में चीनी अधिकारियों ने व्यापक पैमाने पर निगरानी तथा दमन शुरू किया है।
तिब्बत से मिली एक वीडियो से ये स्पष्ट होता है कि चीनी शासन द्वारा तिब्बती पहचान और संस्कृति को मिटाने की दमनकारी नीति अब भी जारी है। वीडियो में आप ये देख सकता है कि तिब्बती लोगों की भावनाओं को आहत पहुंचाने के लिए राजधानी ल्हासा के पोताला महल में चीनी झंडा फहराया गया था। तिब्बतियों को पोताला के आसपास परिक्रमा करने से प्रतिबंधित किया गया है। आपको बता दें कि चीन सरकार इस वर्ष को तिब्बत मुक्ति की 70 वर्ष का दावा कर रहा है। वास्तव में तिब्बत पर चीनी कब्जे के 70 साल तिब्बतियों पर अत्याचार, दमन और यातना देने की याद करना है। चीन ने विकास, प्रगति और स्थिरता के नाम पर तिब्बतियों की अतीत और वर्तमान को मिटाने में हर प्रकार की तरीके अपनाया है। यहाँ तक कि चीन जातीय एकता के नाम पर तिब्बती संस्कृति और भाषाई पहचान को मिटाने के लिए लगातार तिब्बतियों पर अत्याचार कर रहा है। इसी प्रकार इस दिन को भारत तथा विश्व भर के तिब्बतियों तथा तिब्बत समर्थकों ने तिब्बत मुद्दे को लेकर शांतिपूर्ण प्रदर्शन, व्याख्यान माला, संगोष्ठी इत्यादि अनेक कार्यक्रमों का आयोजन किया था। तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र के दीवू काउंटी नक्चू में चीन सरकार द्वारा तिब्बतियों पर मनमानी ढंग से गिरफ्तार करना अब भी जारी है। आपको बता दें कि चीनी शासन ने तिब्बत के नाकचू इलाकों को व्यापक निगरानी तथा अधिक संख्या में सुरक्षा कर्मी तैनात किया गया है। चीनी अधिकारियों ने ग्याजिन नामक तिब्बती व्यक्ति तथा अन्य कई तिब्बतियों को इस वर्ष के अप्रैल महीने में गिरफ्तार किया था। अधिकारियों ने ग्याजिन को निर्वासन में तिब्बती लोगों के साथ बात करने की तथाकथित आरोप में हिरासत में लिया था। इसी 25 से 27 जून 2021 को तिब्बत नीति संस्थान के पर्यावरण और विकास डेस्क ने तीसरा पर्यावरण सम्मेलन का ऑनलाइन के माध्यम से आयोजित किया गया था। तीन दिवसीय सम्मेलन में विश्व के प्रसिद्ध विशेषज्ञों, सांसदों, पर्यावरण कार्यकर्ता तथा रणनीतिज्ञों ने वैश्विक जलवायु परिवर्तन में तिब्बती पठार की महत्व पर चर्चा की। इस अवसर पर तिब्बत नीति संस्थान के पर्यावरण डेस्क के प्रमुख तेम्पा जलजन ने कहा कि तिब्बती पठार पर जलवायु की परिस्थिति का खराब होना भौगोलिक परिदृश्य और भौगोलिक स्थिति के कारण हुआ है।
All three days. And I'm really, really happy because I have uh, represented Tibet at different international conferences on environment since 2012 to highlight Tibetan ecological importance and.
फ्रेंच सेनेट में तिब्बत समर्थक समूह के अध्यक्ष ब्रूनो जैकलिन ने एक स्वागत व परिचय बैठक का फ्रेंच नेशनल असेंबली में आयोजित किया था। इस अवसर पर अध्यक्ष जैकलिन ने तिब्बती सांसद थुपतेन ग्यात्सो, फ्रेंच तिब्बती समुदाय के अध्यक्ष कर्मा ठिनले, सचिव यांगचेन डोलकर तथा तिब्बती कार्यालय के सचिव नामग्येल समटुप का स्वागत किया। इस बैठक में फ्रेंच के कई सांसदों ने भाग लिया। फ्रेंच सेनेट में तिब्बत समर्थक समूह की पुनर्स्थापना नवंबर 2020 को हुआ था। अपने संबोधन में निर्वासित तिब्बती सांसद के सदस्य थुपतेन ग्यात्सो ने मध्यम मार्ग नीति, तिब्बत में मानव अधिकार उल्लंघन, तिब्बती पर्यावरण के महत्व आदि प्रमुख विषयों पर जानकारी साझा की। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के चल रहे सत्र के दौरान स्विट्जरलैंड और लिचेंस्टाइन में रह रहे तिब्बतियों ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार कार्यालय के पास एक धरना प्रदर्शन का आयोजन किया था। इस दौरान प्रदर्शनकारियों ने पांच बिंदु अपील पत्र संयुक्त राष्ट्र को प्रस्तुत की। इसमें मुख्य रूप से चीनी शासन द्वारा तिब्बत में सांस्कृतिक नरसंहार तथा तिब्बती लोगों की धार्मिक परंपरा में हस्तक्षेप बंद करने की अपील की है। अपने संबोधन में जिनेवा तिब्बत कार्यालय के प्रतिनिधि श्री छिमी रिंगजिन ने तिब्बतियों से अपने मुक्ति साधना में हर प्रकार की योगदान देने के लिए आह्वान किया। उन्होंने कहा कि जब तक तिब्बत समस्या का समाधान नहीं होता, तब तक हमें तिब्बत के इस शांतिपूर्ण आंदोलन को जारी रखना चाहिए। इसी के साथ आज का समाचार यही समाप्त होती है। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे। मुझे दीजिए आज्ञा। नमस्कार।